दोस्तों, अगर आप भी आज के टाइम में किसी ऐसी बच्चे की जीरो बैलेंस वाली खाता HDFC bank में खोलना चाहते हैं जिनकी उम्र जीरो साल से लेकर के अठारह साल के बीच में है, तो फाइनली गाइस इस वीडियो आपके लिए है, क्योंकि गाइस आज की इस वीडियो में हमने आपको complete process live step by step करके बताया है। सबसे पहले माइनर को यहाँ पे HDFC bank जो है एटीएम कार्ड की फैसिलिटी, साथ में गई यहाँ पे पासबुक की फैसिलिटी और तो और गई यहाँ पे चेकबुक की भी फैसिलिटी प्रोवाइड करती है, जो कि गई इस वीडियो में हमने आपको स्टेप बाई स्टेप करके बताया है कि ये सारी फैसिलिटी आपको कैसे मिलेगी। इसके अलावा यहाँ पे आप internet banking, mobile banking use करके किसी भी प्रकार की ट्रांजेक्शन कर सकते हैं, वो भी बिल्कुल फ्री में। साथ में गई यूपीआई की जितनी सारी ऐप है जैसे फोन पे, गूगल पे, पेटीएम, आप इन सारे ऐपों को बहुत ही आसानी से यूज कर सकते हैं। अब देखिए गाइस माइनर को यहाँ पे HDFC bank तो बेनिफिट प्रोवाइड करती है, लेकिन इस बेनिफिट के नाम पे माइनर से यहाँ पे HDFC bank क्या क्या चार्जेस लेती है और इसके अलावा यहाँ पे बेनिफिट क्या क्या प्रोवाइड करती है, सबसे पहले ये चीज देख लेते हैं। देखिए दोस्तों, अभी हम सबसे पहले ये जानेंगे कि यहाँ पे अकाउंट ओपन करने के लिए कौन कौन सी डॉक्यूमेंट और एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया क्या क्या होनी चाहिए। देखिए गई अभी अगर आपकी उम्र जीरो साल से लेकर के दस साल के बीच में है तो खाता खुलवाने के लिए आपको अपनी गार्जियन की जरूरत पड़ती है। अगर आपकी उम्र दस साल से लेकर के अठारह साल के बीच में है तो यहाँ पे आप अपनी खाता आप अपने से भी खुलवा सकते हैं, यहाँ पे आपको किसी की भी जरूरत नहीं होती है। अब देखिए गई अगर आपकी उम्र जीरो साल से लेकर के अठारह साल के बीच में है तो यहाँ पे आपकी गार्जियन की डॉक्यूमेंट लगेगी, जैसे आधार कार्ड गुड़े आपकी डॉक्यूमेंट यहाँ पे डेट ऑफ बर्थ सर्टिफिकेट लगेगी, साथ में गई पासपोर्ट साइज दो पीस कलरफुल फोटो लगेगी। और वहीं गई अगर आपकी उम्र दस साल से ज्यादा है और अठारह साल से कम है तो यहाँ पे आपको अपनी आधार कार्ड देना होगा, आपको अपनी डेट ऑफ बर्थ सर्टिफिकेट देना होगा, साथ में गई यहाँ पे आपको पासपोर्ट साइज दो पीस कलरफुल फोटो देना होगा। इतने में आपकी अकाउंट जो है कंप्लीट ओपन हो जाती है। दोस्तों ऐसे में अब आप चले जाएंगे गूगल पे और गई यहाँ पे सर्च करेंगे HDFC minor account opening. Finally guys आप लिख करके जैसे ही सर्च करेंगे यहाँ पे आपके सामने कुछ इस प्रकार से इंटरफेस ओपन होती है। यहाँ पे आपको फर्स्ट नंबर पे ही एक ऑप्शन मिलेगी kids saving account online. Finally guys आप इसके ऊपर कंप्लीट क्लिक करेंगे तो यहाँ पे HDFC bank की minor account से रिलेटेड पूरी कंप्लीट इंफॉर्मेशन यहाँ पे दी हुई है। सबसे पहले यहाँ पे हम बात कर लेते हैं इस अकाउंट की बेनिफिट के बारे में। सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि आपकी जो भी पैसा है उस पैसे पे यहाँ पे चार परसेंट की इंटरेस्ट रेट जोड़ करके आपको देखने को मिल जाती है। और ये अकाउंट जो है बिल्कुल यहाँ पे जीरो बैलेंस के साथ ओपन नहीं होती है, आपको अपनी अकाउंट में बैलेंस मेंटेन करके रखनी है, जो कि गई यहाँ पे पाँच हजार रुपये तक आपको अपनी बैलेंस मेंटेन करके रखनी है। अब देखिए गई ये डिपेंड करती है आपकी एरिया पे कि आप किस एरिया से बिलोंग करते हैं। इसके बाद नहीं यहाँ पे आपको ऑलरेडी बताया गया है कि यहाँ पे एक लाख रुपए की इंश्योरेंस रिस्क कवर की जाती है, जो कि गई अपने आप में एक बहुत ही बेहतरीन बात है। इसके बाद गई यहाँ पे मैंने आपको ऑलरेडी बताया है कि इस अकाउंट के साथ आपको एटीएम कार्ड की फैसिलिटी मिलती है, यानी कि गई माइनर को यहाँ पे एटीएम कार्ड की भी फैसिलिटी प्रोवाइड की जाती है। लेकिन दोस्तों इस एटीएम कार्ड की कुछ लिमिट लगाई गई है, जो कि गई मैं आपको बताता हूँ। यहाँ पे देख सकते हैं आपको साफ शब्दों में बताया गया है कि आप अपनी एटीएम कार्ड से एक दिन में जो है कैश विड्रॉल पच्चीस सौ रुपया करेंगे और गाइस यहाँ पे ऑनलाइन स्पेंड जो है आप दस हज़ार रुपये तक कर सकते हैं। इसके अलावा यहाँ पे आपको बताया गया है कि आपको अपनी एटीएम कार्ड से फ्री कैश विड्रॉल की फैसिलिटी मिलती है, लेकिन यहाँ पे महीने में आपको पांच बार ही आपको अपनी एटीएम से कैश विड्रॉल करनी है। इसके बाद यहाँ पे आपको बताया गया है कि फ्री चेकबुक की फैसिलिटी आपको अपनी अकाउंट पे देखने को मिलती है, यानी कि गाइस आप इस अकाउंट को ओपन करेंगे तो यहाँ पे पहली बार आपको चेकबुक जो है बिल्कुल फ्री में दी जाती है। इसके बाद यहाँ पे आपको बताया गया है कि फ्री में यहाँ पे पासबुक की फैसिलिटी आपको प्रोवाइड की जाती है, फ्री ईमेल स्टेटमेंट की फैसिलिटी प्रोवाइड की जाती है। और गई यहाँ पे आप अपनी अकाउंट के साथ मोबाइल बैंकिंग, इंटरनेट बैंकिंग जो है बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट यूज कर सकते हैं। अब देखिए दोस्तों, हम बात करते हैं इस अकाउंट की कुछ लिमिटेशन के बारे में, कुछ फी एंड चार्जेस के बारे में, जो कि गई आपको जान लेना बहुत ही ज़्यादा जरूरी होता है। फाइनली यहाँ पे फी एंड चार्जेस वाले ऑप्शन पे आते हैं। मैंने आपको ऑलरेडी बताया है कि आपको अपने अकाउंट में जो है पाँच हज़ार रुपया बैलेंस मेंटेन करके रखनी है। अगर आप यहाँ पे जो है पच्चीस सौ से लेकर के पाँच हज़ार रुपये के बीच में बैलेंस मेंटेन करते हैं तो उस कंडीशन में आपकी अकाउंट से जो है डेढ़ सौ रुपया काटी जाती है। अगर आप अपनी अकाउंट में जीरो रुपया से लेकर के पच्चीस सौ रुपया तक मेंटेन करके रखते हैं, बाकी अमाउंट आप जो है मेंटेन करके नहीं रखते हैं, उस कंडीशन में आपकी अकाउंट से जो है तीन सौ रुपये चार्जेस के रूप में काटी जाएगी। इसके अलावा यहाँ पे आपको और भी काफ़ी सारे चार्जेस के बारे में बताया गया है। यहाँ पे आप देख सकते हैं पासबुक की यहाँ पे बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट यहाँ पे प्रोवाइड की जाती है। यहाँ पे अगर आप जो है डुप्लीकेट पासबुक इशू कराते हैं तो यहाँ पे आपको जो है सौ रुपया चार्जेस देनी होती है। इसके बाद यहाँ पे आपको जो है डिमांड ड्राफ्ट से रिलेटेड और यहाँ पे चेकबुक से रिलेटेड कुछ चार्जेस बताई गई है, जो कि गाइस आप वीडियो को रोक करके यहाँ पे आप जो है कंप्लीट इसे पढ़ लेंगे। यहाँ पे गई चेकबुक के बारे में बताया गया है कि आपको चेकबुक जो है बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट दी जाती है। इसके अलावा यहाँ पे गई एक और चार्जेस के बारे में बताया गया है, जो कि गई आपको जान लेना बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। जैसे कि यहाँ पे आपको डेबिट कार्ड के बारे में बताया गया है, ट्रांजेक्शन के बारे में। अगर आप जो है HDFC bank की डेबिट कार्ड से ट्रांजैक्शन करते हैं तो आपको किसी भी प्रकार की चार्जेस नहीं देनी होती है। लेकिन वहीं गई आप अपनी डेबिट कार्ड यानी एटीएम कार्ड की पिन जनरेट करेंगे तो यहाँ पे आपको पचास रुपया चार्जेस देनी होती है। साथ में गई यहाँ पे आपको बताया गया है कि बिल पेमेंट करने के लिए आपको किसी भी प्रकार की चार्जेस नहीं देनी होती है। और गई यहाँ पे एनईएफटी के लिए आपको किसी भी प्रकार की चार्जेस नहीं दी जाती है। यहाँ पे आप देख सकते हैं बिल्कुल नील देखने को मिल रही है। और इसी यहाँ पे बहुत सारी चीज़ें हैं, जैसे यहाँ पे आपको मोबाइल बैंकिंग, इंटरनेट बैंकिंग के लिए किसी भी प्रकार की चार्जेस नहीं देनी होती है। आपको यहाँ पे काफ़ी सारी चार्जेस के बारे में बताया गया है। आप जो है वीडियो को रोक करके यहाँ पे आप जो है इन सारी चार्जेस के बारे में पढ़ सकते हैं और यहाँ पे नॉलेज ले सकते हैं। अब देखिए कि इस अकाउंट की जितनी सारी चार्जेस है, जितनी सारी बेनिफिट है, यहाँ पे मैं अभी तक तो कंप्लीट यहाँ पे बता चुका हूँ। अब देखिए गई बात करते हैं कि इस अकाउंट को ओपन कैसे करना है। तो इस अकाउंट को ओपन करने के लिए सबसे पहले आपको आने हैं आपको अपने मोबाइल फ़ोन की क्रोम ब्राउजर पे और यहाँ पे आपको सर्च करनी है HDFC bank minor account opening form download. गई आप लिख करके जैसे ही सर्च करेंगे तो यहाँ पे आपके सामने कुछ इस प्रकार से रिजल्ट आपको देखने को मिलेगी। फाइनली आप इसके ऊपर कंप्लीट क्लिक करेंगे तो गई यहाँ पे आपके सामने कंप्लीट एक फॉर्म ओपन होकर के आएगी। अब गई यहाँ पे सबसे पहले आपको करना क्या है कि आपको इस फॉर्म को कंप्लीट यहाँ से डाउनलोड करना है।
तो यहाँ पे आप डाउनलोड वाले ऑप्शन पे जैसे ही क्लिक करेंगे, यहाँ पे आपके फॉर्म जो है कंप्लीट आपके मोबाइल फ़ोन में या फिर आपके कंप्यूटर में कंप्लीट डाउनलोड हो जाएगी। अब गाइस आपको इस फॉर्म को कंप्लीट फिल करना है। आप इसका प्रिंट आउट निकलवाएंगे, उसके बाद इस फॉर्म को कंप्लीट फिल करेंगे। उसके बाद गाइस मैंने आपको जो भी डॉक्यूमेंट बताया है, यानी कि गाइस अगर आपकी उम्र जीरो साल से लेकर के दस साल के बीच में है तो यहाँ पे आप अपनी पेरेंट्स की डॉक्यूमेंट, मैंने जो भी डॉक्यूमेंट बताया है, आप अपनी पेरेंट्स की आधार कार्ड, पैन कार्ड, साथ में गई आप अपनी आधार कार्ड या फिर आप अपनी डेट ऑफ बर्थ, आप अपनी फोटो इस फॉर्म के साथ कंप्लीट अटैच करेंगे। अगर आपकी उम्र 10 साल से लेकर के 18 साल के बीच में है तो उस कंडीशन में आप अपनी खुद की डॉक्यूमेंट जैसे आधार कार्ड, आप अपनी डेट ऑफ बर्थ, आप अपनी पासपोर्ट साइज फोटो, आप जो है इन सारे डॉक्यूमेंट को आप जो है इस फॉर्म के साथ कंप्लीट अटैच करेंगे। अब गई आपकी नज़दीकी में जो भी HDFC bank की ब्रांच होगी, अब गई वहां पे आपको ब्रांच में विजिट करना है आपको अपनी कंप्लीट डॉक्यूमेंट के साथ। वहीं गई अगर आपकी उम्र जीरो साल से लेकर के दस साल के बीच में है तो उस कंडीशन में आप अपनी गार्जियन को साथ में लेकर के आप जो है HDFC bank की ब्रांच में विजिट करेंगे। वहां पे आप अपनी फॉर्म को सबमिट करेंगे और आप अपनी अकाउंट जो है कंप्लीट ओपन कराएंगे। देखिए गाइस यहाँ पे आपकी अकाउंट जो है पाँच मिनट के अंदर में कंप्लीट ओपन हो जाती है। देखिए दोस्तों पाँच मिनट के अंदर में आपकी अकाउंट जैसे ही ओपन होती है आपके हाथ में पासबुक जो है कंप्लीट सौंप दिया जाएगा। और गाइस आपकी एटीएम कार्ड और आपकी चेकबुक जो है ये आपके एड्रेस पे बाई पोस्ट के माध्यम से कंप्लीट चार से पाँच दिन के अंदर में कंप्लीट डिलीवर्ड होती है। अब देखिए गाइस अगर आप ये सोचते हैं कि HDFC bank में घर बैठे माइनर के लिए हम ऑनलाइन अकाउंट ओपन कर लें तो गाइस ये चीज़ पॉसिबल नहीं है। यहाँ पे HDFC bank जो है माइनर के लिए ऑनलाइन अकाउंट ओपन करने की फैसिलिटी नहीं देती है। बट गाइस यहाँ पे माइनर को इंडियन पोस्ट पेमेंट बैंक जो है घर बैठे अकाउंट ओपन करने की फैसिलिटी देती है। अगर आप चाहते हैं ब्रांच विजिट करके अकाउंट ना ओपन कराएं तो ऐसे में आप इंडियन पोस्ट पेमेंट बैंक के साथ जा सकते हैं, आप उस अकाउंट को घर बैठे ओपन कर सकते हैं। देखिए दोस्तों आपको इस प्रोसेस को फॉलो करते हुए अकाउंट ओपन कराने में ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा, आपकी अकाउंट जो है बहुत ही आसानी से ओपन हो जाएगी। आपको लाइन निगोड़े में लगने की जरूरत नहीं है, आपको बैंक में धक्के खा खा के फॉर्म को भरने की जरूरत नहीं है, आपकी अकाउंट जो है बहुत ही आसानी से ओपन हो जाती है। गई उम्मीद है कि वीडियो में दी हुई इन्फॉर्मेशन आपके लिए काफ़ी हेल्पफुल साबित हुआ होगा। अगर गाइस वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक शेयर इस पर कमेंट कर सकते हैं और ऐसे ही वीडियोज के लिए आप हमारे यूट्यूब चैनल Bestan Point को सब्सक्राइब कर सकते हैं।